इंग्लेंड के मशूर और राउंटर बैन स्टॉक ने अपनी किताब ऑन फायर में 2019 के वर्ल्ड कप के बारे में कुछ ऐसा बताया है जिसे सुनकर आपको आश्चार्य होगा दरहसल बैन स्टॉक ने इंडिया द्वारा 2019 वर्ल्ड कप में के गए प्रदर्शन पर सवाल उठाये हैं इतना ही नहीं उन्होंने भारति कप्तान महिंदर सिंग धोनी रोहिश शर्मा और विराट कोली पर भी सवाल उठाये थे दरहसल बैन स्टॉक ने अपनी किताब आन फायर में भारती किरकेटरों के पर्फॉर्मेंस पर सवाल उठाये हैं उन्होंने 2019 के वर्ल्ड कप में द्वारा दिये दरहसल बैन स्टॉक ने उस मैच का जिकर किया जिसमें भारत को 11 उबर में 112 रंच चाहिए थे लेकिन धोनी काफी अजीब तरीके से बल्लेवाजी कर रहे थे और गेंद के द्वारा फेके गए गेंद को बाउंडरी के बाहर बेजने की वज़ए एक रन लेने में ज़्यादा इच्छुक लगे दरसल बैनिस्टॉक ने बताया कि भारत मैच 12 गेंदों में भी जीज सकता था लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्योंकि कोई भी प्लियर खेल में दिल्चस्पी नहीं दिखा रहे थे दरसल उन्होंने धोनी के साथ साथ की दार जादब पर भी सवाल उठाते वे कहा कि धोनी और जादब की साज़दारी में ऐसा नहीं लग रहा था दोनों में जीतने की ललक है इंगलेंड के खिलाडियों को ऐसा लग रहा था कि धोनी मैच को जीत लिंग पर ऐसा कुछ नही हुआ इंगलेंड के गिंदवाजों ने बहुत अच्छा बॉलिंग किया था लेकिन विराट और रोहित की साज़ेदारी काफी विच्छत्र थी इंगलेंड वर्सिस इंडिया इस मैश में भारत को हार का सामना करना पड़ा था इंगलेंड ने भारत को 377 रन का लक्ष दिया था और 31 रन से जीत हासिल की थी वहीं आपको बता दें बैनिस्टॉक ने ये बताया कि रोहित और उठना भी थोड़ा अजीब था बैनिस्टॉक ने कोली की इस शिकायत के बारे में भी अपनी किताब में जिक्र किया है उनके अनुसार ऐसी शिकायत अब तक किसी ने भी नहीं की थी क्या दोस्तों आपको क्या लगता है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं